अलो स्टुडन्ट, आम सौतीष शाहाः रम्शधा एंस्ट्थूट, तर आपन आज बगनार आहे अपने एक्ससाइज नॉमबर 29.3 तर फर्स्टाइम तुम्ही विडो बगाता सेल, तर इंट्रोड़क्शन पार्ट अल्रड़ी जालेला आहे अपना इंड्रोड़क्शन पाइट बगा ते जट सब्याई तुम्चे कंसेप्ट लियर होतील वाट इस अलजेबिक एक्स्प्रेशन मग तुम्हे एक्सराइज इजीली सौल पर जटता तो स्टाट कुरिया आपले एक्सराइज नंबर 29.3 फिर्स्स कोश्चन आहे X years ago the difference between the ages of Hari and Sadhu was Y years तरवगा X years ago situation काई दिलेडा है X years ago difference between the ages difference between the ages of Hari and Sadhu Hari and Sadhu किती आहे? Y years आहे X years ago difference between the ages of Hari and Sadhu Y years then after 3 years what will be the difference of their ages suppose consider करा X years ago suppose आपन consider करू 2 years X ला 2 X ला तुम्हे 100 ही consider कर सक्ता कुटल ही एक number consider करा suppose आपन 2 years ago difference between the ages suppose आपन consider करो Hari चाए जाहे 20 आणी Sadhu चाए जाहे 22 तर अता प्रेजेंट age suppose 20 जाहे 22 आहे X years ago difference आपन चाहे जाहे 2 चाहे आहे मग Y इकोल टुम्हे आहे होनार 2 चाहे होनार मनजे suppose किती पन वर्षा आधी ही ते हुदे suppose X years ago 2 years ago difference आपन चाहे 3 years ago difference आपन चाहे 50 years ago कुटल ही वतार भगा 20 years मनजे 10 years ago पन चाहे age मदला difference तूच आपन चाहे after Z year मनजे after some years Z consider करो आपन after 4 years consider करो after 4 years suppose हे 20 यनि 22 असे तर काहे होनार है 20 plus Z 22 plus Z मनजे suppose 4 years आपन मनलो suppose Z आपन 4 consider केलो तर हे 24 होनार है हे 26 होनार है again है चाहा मदल difference 2 चाहे रहे किती पन वर्षा महागा जावा difference तर दोगान चाहे मनलो से मत रहा रहे ते बदलाना नाही तर answer काहा रहे आपला Z years नंतर पन option मग तेन चाहे difference काहा आशना रहे H चा Y चा आशना रहे बरबर simple logic आहे logic नी जावा ये ज़ग परत equation वगेरे create करूँ time घालाई चे गरज नहीं आपन equation create करूँ शक्तो X years ago मग तेन से हरी लाइक अपन M अनी N गितलो मग M-X Y-X ये सगर करत बसनेत अपला time घालवाई चे नहीं simple logic करण तुम्हाना एकत मिन्ट टाइम आसता exam जे तुम्ही ओके चुर्यान तो बगुन घा अपन जरीया next question लाई ओके चुर्यान तर बगुया अपले next question काया है आप्टर X years Raju will be Y as old what was his age there 3 years back तर आफ्टर X years अपन कंस्रेडर करूँ या आदी Raju जो एज काया आसना रहे राइट तर let the Raju's age is A आपन कंस्रेडर के लो एक Raju's age आए A after X years there is a काया situation दे लेला है after X years the Raju's age is Y मंज़े X years नंतर after मंदलार आपन प्लस गेतो before मंदलार माइनस गेतो so A plus X equal to Y मग A आपन equation मदे convert के लो A equal to Y minus X this is the first equation next काया है question काया विचार ले आए 3 years before his age 3 years चा अधी ते ज़े age किती आशना रही 3 years अधी before मंज़े A minus 3 आता A ची value A equal to Y minus X put in this equation A equal to Y minus X साले Y minus X minus 3 and this is the answer कुछलो option करेक्टा है Y minus X minus 3 Y minus X minus 3 years 4th option is the right answer तर फक्त सिच्वेशन ला तुम्हाला कवर करेते आणि तुम्हा आणसर पटका नेते हेच्वेशन मदे हेच्वेशन अशा गोश्टी आपने इजली सॉल्व करू शक्तो महनूना अल्जिब्रिक एक्श्वेशन तुम्हा दोकात कॉस्च्वेशन से अतना Y X Y Y तुम्हाला इजली समद आंड़स्टेंट हाला पजये आणि इजली कवर पजये महनुना अल्जिब्रिक एक्श्वेशन फर्म ज़र ला है तुम्हाला था तुम्हाला तर बगून घ्या आपने ज़र लोगा नेक्स्ट कॉस्चिन ला ताई तरी तर दिले लखाया है किती किलोमेटर होमेनी आवर्स किती ताइंट चाहेक त port दिले ला तक तनी स्पीर है .40 किलोमेटर पर हूर तरीटर कंवस्यन काही नहीं है करना कि लो मित्र आ अणी अवर आँ है तर कहाँ कड़ाच अपनला है टाइम तर आ डालेधा अदेहा घचाज फॉर मिला अपनलाइक अद Kate 내 है दिस्तंस टाइम आनि स्पीड चाए तरीizar आलेसट पनलाइक स्पीड एक वल्टु distance upon time right stranded formula है यह already तुम्ही science में शिकलेला है जस्त ते formula यूँज कराएचे तर आप्ले ला काड़ेच चाहे time तर time equal to का ये नार distance upon speed फक्त ही तो conversion होता है cross multiply होता है तर distance किती आहे आप्ले काड़ा x plus 120 और ये speed आहे 40 km per hour तर इता आपन split करतो कराण हे fraction चाब फर्मर्या लेला है x upon 40 plus 120 upon 40 therefore x upon 40 plus 40 3 जा किते नारा है 3 x upon 140 plus 3 तर कुटलो option करेक्ट होना रहे है अपना option 4 तर हे ये question ही ची होता है जाए आए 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 इंपोर्टन्ट होता है ही formula जर ही formula तुमारा लक्षा असे त्रीजी दी तुम्ही है solve करो शकता तर आए आए ट्रीकी questions यू शकते है जर रिलेटेड हा है science जर formula बट हे यूज हो शकते है तर हे formula चाठेवा important हा है speed equal to distance upon time हे fraction मदे यूज शकते है ratio मदे यूज शकते है average मदे ही हे formula यूज हो शकते है तर important हा है नौटडाउन करूं गया तर जवी आप पले आपन next question ला okay student तर भगी आपले next fourth one question कया है write the remainder if twice of 5b plus a is subtracted from the three in bracket a plus 5b question कया है remainder मज़े subtract कराया चाहे twice of मज़े twice of 5b plus a is subtracted from three in bracket a plus 5b मनज़े हेचा थे subtract कराया चाहे पिला okay तर बगुया का answer रहत है three in bracket a plus 5b minus two in bracket 5b plus a okay तर solve करूं की आपन three a plus 15b minus 10b minus plus minus 2a okay तर बगा का याण आ रहा है a यानि a 3a minus 2a ताया रहा है a 15b minus 10b plus 5b तर बगुया कुपला option करेक्टा है आपला 5b plus a option 3 का रहा है आपला करेक्टा रहा है easy रहता question तर बगुन क्या solve करा आपन जविया next question दा okay student तर बगुया अपला next question if x equal to 15 y equal to 20 what is the value of square root of x square plus y square इत्दा अपलेला फक्त values पूट करा चेट square root मदे x square plus y square x ची value गाय देले लिया है 15 square plus y is 20 square 15 square 225 plus 400 square root of 625 is nothing but 25 okay easy होता question करने यह already easy square आपनी square root आपनी square root आपनी स्कॉलर्शिप साथी प्रिपेर करा रागलो ते वाम इते आदी पस्वन तुम्हारा सांगात आले लिया है 1 to 20 at least square number तुम्हारा लर्न पाएजे मंजे आश्या कुटला ही question साले तर आपनी easily solve करो शकते है तर कुटला option करेक्ट आपना 4th option is the right answer तर बगुया next question काया है if x is a non-zero number then the opposite number of x is मंजे x is a non-zero number है मंजे 1, 2 कुटला ही number है सुशकते opposite number of x 1 is opposite minus 1 right minus 1 is opposite 1 मंजे non-zero number है है एक तर x positive number है सुशकते है और negative number है सुशकते है पॉसिटिव और नेगेटिव नमबर, राइट, कुटला ही ऐसुचिकते है पॉसिटिव और नेगेटिव तर कुटला ओप्शन करेक्ट आ है, ओप्शन 3, तर बगुया आपले नेक्स्ट सेवन कॉर्शन काया है, ऑट ओप्शन काया है, था पॉसिटिव और नेगेटिव और ख अड़य और पॉसिट आ पॉसिंगा पॉसित कि बगुया त तो, what will be the cost of total 10 books? मनजे, एका बुक्स चीकी मद जर, सबोज, वन बुक्स चीकी मद जर 10 असेल, तर 10 बुक्स चीकी ती होना, आपन काय करतो? मल्टिप्लिकेशन करतो, 10 इंटो 10, सेम, इता काय करो लागेल? है, इक्वेशन फॉर्मेट मन जर आ है, तर आपनेला है, दोगांचा मल्टिप्लिकेशन करो लागेल, राइट? 9x प्लस 11y, मल्टिप्लाई बाई, 2x माइनस 3y, जो आपने मल्टिप्लाई करतो, जब मात अपनेला वैल्यू मिलते है, टोटल बुक्स ची, तर इता मल्टिप्लाई करो लागेला, 9x in bracket, 2x माइनस 3y, नेक्स प्लस 11y in bracket, 2x माइनस 3y, अधा सॉल्ट करो लागेला, 9 तूजा 18, 18x स्क्वाइल, माइनस 9 तूजा 27xy, प्लस लागेला, 11 तूजा 22xy, माइनस 11 तूजा 33y, तर पूड़ा अंसर का याना रहे बगा, 18x स्क्वाइल, इता xy xy है, माइनस 27 तूजा 22, का याना रहे, माइनस 5xy, 22, 23, राइट, 5xy माइनस 33y, यान दिस इस दा अंसर, तर हे कुटला option करेक्ट है तर है जा, 33y स्क्वाइल, ओके, इता y स्क्वाइल नेना रहे, y into y, तर option 1 बगा, 18x स्क्वाइल, माइनस 5xy, रूपीज, टोटल कॉस्ट, रूपीज ची साय नेना रहे, तर option, फर्स्ट का या है, करेक्ट आंसर है, कॉस्ट जर नीट समझला, तर तुम्हाला हे समझते कि, हे जा मल्टिप्लिकेशन करेचे, मनोन मी नहीं ही तुम्हाला सांगते, हे जेही एक्वेशन से ते, ते तुम्ही स्मॉल नंबर मदे कंस्ड़र करा, कॉस्ट नीट वाचा, cost of 9x plus 11y, मग तुम्ही consider करा, cost of 10 books, add the rate of, add the rate of, मन्जे 1 books ची value इता दिलिला हे, सपोज 1 books ची value आहे, 10 rupees, तर आपने ला, total 10 books ची value करादेचे, तर आपने दोगान से multiply करतो, तर अशा, छोटा संस मदे, छोटा numbers मदे, तुम्ही हे, word problem, proper consider केला, तर तुम्हे हे question solve होतेचे, मन्जे तुम्हाला करतेचे कि, है जो multiplication कराएचे, का division कराएचे, का addition कराएचे, का subtraction कराएचे, मन्णों तुम्ही कदी पन चोटा numbers मदे, तेला consider करा, मन्जे हे easily solve होना चातेचे, तर बगना रहे, आपन next 8th one question, simplify कराएचे है कोश्चन ला, variables और brackets और आपना solve कराएचे और अंसर कराएचे, तर जहुआ हाँ टाप चे, बिक कोश्चन आसते है, तुम्ही एक-एक ब्रैकेट सॉल्फ कराएचे ला, मन्जे तुम्हा अंसर चुकत नाही, तर प्लस मैनस मदे issue होन, तर फोड़के शर्टी आंसर चुकू शकता है, तर बगोई हाँ आपन स्टार्ट कराएचे, तर आदी हाँ आपन हे वाला bracket सॉल्फ कराएचे, तर फोर्स नम्बर जे आहेचे, आज इस रहना रहेचे, तर नेक्स बने वाला bracket सॉल्फ करू या ? तर कके हैं एचे रहेचे, A मैनस, बगोई , जे बगोई हाँ, A-B-C-C तरह आपन काय केलो हे वाला ब्रेकेट आतला solve केटो प्लस A तरह आता परत आपन काय कोरिया नहीं अल्रेडी हे solve जाललो हता राइट तरह आता आतला हे solve करायाचे ओके येस हे मुठ्था आता पूर्ण एक ब्रेकेट जाल A-B-C-A-B-C-C-c-A-B-C-a राइट?" आता बगुया काय काय कट होता हे आदी एक बगुया आपन A-A बरोबर कट जाला एक A रिमेनिंग रहील −B कट जाला रहीला कायाता? A रहीला प्लस C 1, 2, 3 C ला 3 नी कड़ा addition आ है मनों C प्लस C प्लस C प्लस 3C A प्लस 3C is the answer तर कुटलो option correct आ है option 3 is the right answer ओके confused होत नहीं विवस्थी तुम्ही bracket वाइट solve के ला तर ह्या type चे question मदे silly mistake होडार नहीं तर carefully plus minus solve कर जावा तर बगई आपला next question काया है है ही simplify कराइचा है इता फक्त लक्षाद गाएचे तुम्हाला कुटला formula इता यूज करू शक्तो आता इता बगा m plus 1 upon m bracket square minus m minus 1 upon m bracket square तर सपोज है ला consider करो आपन a यादी b a plus b bracket square a plus b bracket square काया formula है a square plus 2ab plus b square right next होना रहा है a minus b bracket square a square minus 2ab plus b square हे दोनी formula इता आपन यूज करून हे simplify कराइचा पेडा तर बगा next चालू करू है आपन directly m square plus 2 into m into 1 upon m 2ab plus 1 upon m square कराण b square है मी directly answer ठोले minus ला minus sign है ब्रैकेट में दिस गी हुया कराण minus असला मोड़ा भाहर ब्रैकेट चे भाहर नंतर साइन्स चेंज होते है मनों confused हाईता नहीं है इसल्ट पर या m square minus 2 into m into 1 upon m plus 1 upon m square राइता अपन काय करू हुया हे ब्रैकेट सॉल्ट करून घुलिया ब्रैकेट सॉल्ट करून घुलिया ब्रैकेट सॉल्ट करेला इता बगा m m directly cut होते है डोनी करून राइट तर काय होना रहा है m square plus 2 plus 1 upon m square minus m square minus minus plus 2 minus plus minus 1 upon m square अठीत बगाई आपन काय काय करूत होते है plus m square minus m square राइट plus 1 upon m square minus 1 upon m square राइता है काय है plus 2 plus 2 राइट equal to 4 4 is the answer तर option बगुशकता तुम्ही option 4 कया है 4 answer आ है option 4 is the right answer तर student हेज़ा सोबर तर अपला complete जारे ला है 29.3 तर अपला है lesson ही complete जारे ला है तर ह्या है चाम अधे पकता questions easy होते values put कराया चे होते आणी expression use करून solve कराया चे होते तर आपन next topic मरे पन यहा टाइप चे questions बगणारा चाहे algebraic expression चे तर मैं की हे video ज़र तुम्हाला help जाला सेल तुम्हा आवड ला सेल तुम्हा फ्रेंच ला शेर करा ते नहीं help हो दे scholarship साथी आणी वीडियो ला सब्सक्राइब कराया चे विश्रुना का करण नवीन नोटिफिकेशन जे आए नवीन वीडियोज जे अपडेट होते ते तुम्हाला लोगकर लोगकर कहती तर्द scholarship सोबत तच वेदिक मैंस चे विडियोज भगा जेने करून तेचा मोला तुम्हा जे square square root जे तुम्हाल यूज होना रहे हे सगल तुम्हे ट्रिक्स दर तुम्हे शिकला तुम्हा calculation speed वादना रहे तो तेचे ही वीडियोज आहे तुम्हे प्लेइलिस्ट मदे जावाब चद्धा इंस्टूर्चा वेदिक मैंस चे ही वीडियोज तुम्हा दिसती और प्राक्टीस करत रहवा की प्राक्टीस थाइंक्यू